छीचा जीचा? सचा वे न? अरे? ये क्या? आपके वस्र विवस्तित, शय्या विवस्तित और शय्या पे पड़े फूल भी विवस्तित वैसे के वैसे अंचुए ओ जीजा, आपने ये संचोग भी गबा दिया, आपने तो हमारा मनी खराब कर दिया ये लोग, हमारे टोंग के प्रसित पेड़े, वो भी व्यर्थ कए? हे भगवान, कुछ करो हमारी जीजा का, थोड़ी से सत्बुद्धी दो, हम चलते हैं ऐसे समय पर सच बोलने के लिए शमा चाहते हैं जीजा पर हम आपका दुख समझ सकते हैं एक स्त्री ही दूसरे स्त्री का ये दुख समझ सकते हैं कि इतने तयारिया करो, इतना सब कुछ करो और कुछ ना हो राना जी ने पान का बेड़ा नहीं गाया फिर भी राना जी सो गया यही सोच रही है ना धिर भाई जी ये पान का बेड़ा स्वैम अपने हाथों से अपने राना जी के लिए बनाया था एना धिर भाई जी आपका ये पान का बेड़ा पैसे के वैसे ही पड़ा है जिसमें आपने कितने जदन से नेन दाने वाली आउशदी मलाई थी फिर भी इसे बिना खाय ही राना जी सो गया नहीं समझे ना धिर भाई जी आप समझ भी नहीं सकती धीर भाई जी क्योंकि आज तक आपने पती-पत्नी के संभन का ना तो भली भातियाद समझा है और ना ही गरिम पत्नी मात्र शरीर नहीं होती धीर भाई जी पत्ती के मनोरंजन के लिए एक साधन मात्र नहीं होती पत्नी वो जो शमा करना आप है राना जी की किन्तों इसमें आपका कोई दोश नहीं है आप छोटी है आपके बुद्धी छोटी इसलिए इस संभन के लिए आपकी सोच भी जोटी अब कभी कभी छोटी सोच इर्शावश खोटी सोच बन जाती है इसलिए कि अथन आपने ये शर्यंत्र आके राना जी को शीगर ही नहीं दा जाया इन्तों क्या आप जानती है धिरवाई जी? कल रात हमारे बीच इतना गहरा संभन बना कि हम दोनों के आत्मा और दिल तुर्प्थ हो गए राना जी को जो सुख जो शानती जो तुर्प्ती हमारे साथ मिलती है और कहीं नहीं मिलती अच्छा लगता है उन्हें हमारे साथ समय बिताना उनके सिर्फ शरीर को ही नहीं दिल और आत्मा को भी शानती और सुकुन मिला है ये अनुभूती राना जी को आप कभी महीं दे पाएंगी धिरवाई जी कुवर प्रताप को अपने मार्क्व से हटाने के लिए आपने जितने शरीयंद्र किये उन सभी को हमने देखा समझाए धिर भाई जी जाहे वो उन्हें शमस्खान की चाउनी में कच्चे आम लाने के लिए भेज कर किया हो चाहूनी में घूसमाट या चाहे उन्हें विश्च पिलाने का प्रयास किया हो अब आप ये कुवर परताब को पिला दीजी ये विश्च आशी या चाहे उन्हें गुरुकुल में असखल और अपमानित करने के आपके प्रयास रहे हो कुवर परताब जली आईए और चाहे हमें दूख दे दे कर दे दे कर ऐसे सिति में लाना के हमने आपके प्रभाव में आकर अपने ही पुत्र के भावी राजया विशेक को रोब कर उन्ने निर्वासित कर्वा दिया हम आपको इसी शर्व legislator हमारे अपनों से निर्वासित करते हैं या फिर चाहे अभी अभी का शर्यंत्र हमसे हमारे पुत्र के सखवीर वाले सच को राना जी से ऐसे कहलवाना कि पिता स्वयम के पुत्र को स्वयम ही मार दे अपने कृषिन मुरारी से कहिगे कि हमें उस सखवीर को पकड़ कर मारने का अशिरबात दे किन्तु क्या हुआ एक भी शारियंत्र सफल हुआ नहीं हुआ क्योंकि जीत सदा सच्चाई के होती है अच्छाई के होती है जीत सीता मया के हुई थी धीरबाई जी शुर्प नखा के नहीं समझी अब खड़ी खड़ी हमारा मुह क्या देख रही है जाइए यहाँ से ऐसे जाते जाते आपको एक बात अवश्य बताना चाहते हैं जीचाई पूर्ण पत्नी तो आप भी नहीं है राना जी को जो सुक हम से मिल सकता है उनको आप से कभी नहीं मिल सकता और ये बात तो आप अच्छी तरह जानते हैं भूल गई हो तो आज रात देख लेना राना जी अवश्य हमारे कर्च में आएंगे फिर बताते ना किसकी हार हुई और किसकी जीत किन्तो आप विरिंदवन क्यों जाना चाहती है यहां हमारे साथ इस महल में रहिए धाइमा आपको बूंदी की प्रजा की चिंता करने की कोई अवश्यक्ता नहीं है बूंदी की प्रजा अब सुक और शान्ती से रहेगे और वो राव सूर्तन बूंदी की प्रजा पर अत्याचार करने से पहले अब दस बार सोचेगा हाँ बना दे हम आपसे विंती करते हैं अप रहे हैं न हमारे साथ यहां केवल राणा जी हैं अपी तु हम सब ही ममता के लिए तरस रहे हैं हमारे किसी के भी सर पर मा के आशिरवात का हाथ नहीं है कि तु हम जब आपको देखते हैं हमें लगता है यह कमी पूरी हो गई मेवार के राच परिवार को आपके मार की दर्शन और आशिरवात की बहुत आवशकता है भले हम कहीं रहें लेकिन हमारा आशिरवात सदा बहुजिराज और उनके पूरे परिवार के साथ रहेगा किन्तु सजबात तो यह है जएवन तबाइसा यह महल हमें अपरास नहीं आते हैं यह हमें हमारे बीते हुए दिलों की ऐसी ऐसी बाते या दिलाते हैं यह हम भूलना चाहते हैं बहुजिराज नहीं बहुजिराज नहीं बहुजिराज हमने चोकुछ भी किया उसका हमें कोई पच्दावा नहीं है किन्तो आप अपने आपको उस बहात के लिए उत्तरदाही मत मानियेगा समझाओ कोवर प्रताप को देख लीजिए वो किन विपरीत परिसीतियों में अपने शौरे की किर्थी अरजित कर रहे हैं पर यदि ऐसे वंश पर अंपरा को पचाने के लिए अपने पुत्रे का फिर से बलिदान करना पड़े नहीं तो हम हस्ते हस्ते करेंगे हाँ बहुचिरार तेरी से हम हस्ते हस्ते वलिदान करेंगे अरे क्या हुआ जो हमने अपना एक बेटा खो दिया किन्तु नजाने ऐसे कितने माओं की बेटों को हमने बचा लेए हमें और क्या चाहिए क्या चाहिए क्या चाहिए क्या चाहिए क्या चाहिए हमें क्या चाहिए क्या चाहिए किन्तु बाउजिराच, विरसे अभी महलों है महलों, नहीं हो पाएगा हमसे बाउजिराच, इसलिए हमने सोचा है, कृष्णा को उसके नानी के यहाँ छोड़कर, हम अपना जीवन रभू के सेवा में अर्पित करना चाहते हैं, और इसके लिए व्रिंदावन से अच्छा स्थान और कौन सा हो सकता है? अपना जाई, वैसे कृष्णा कहा है? बाउजी राज, वह आपके सामने आने से डर रही है, इसलिए दूसरे कक्ष में पना दाई की प्रतिक्षा कर रही है. क्या, हमारे सामने आने से डर रही है, बड़ी मुर्ख लड़गी है, कौवर प्रताप, अप मिलाईए उससे, हम अभी आए. ताइमा, हमने सुना आप प्रिंदावन जारी हैं, तो जाने से पहले हम आपसे एक बात पूछें. पूछे न, सज्जवाईसा, क्या पूछना चाहती हैं आप? वो क्या है न, कि कौवर प्रताप आपके हाथ के बने बादाम के हल्वे की इतनी प्रिशन सा करते हैं न, कि हमारा मन क्या कि हम आपसे पूछे ले उसको बनाने के संपूर्ण विधी. तो यदि जाने से पहले आप हमारे राजकी रोसये को उसकी विधी बता देती तो, वो क्या है न, हमें बादाम का हल्वा बहुत अच्छा लगता है. अवश्य सज्जवाई साथ, यहां से जाने से पहले हम सब के लिए अपने हातों से बादाम का हल्वा बनाएंगे, सब को खिलाएंगे और आपको सिखाएंगे भी. हमें, सेवक प्रताव, यही कहती थी न, दूम से? हमें शमा कर दीजे, बाओजी राज, हमसे भूल हो गई, हमें जान लेना चाहिए था कि, आप, आप है, बैठती क्यों नहीं हो तुम, बैठ जब, भूंदी में तो बहुत अकड़ा कड़ा कर बात करती थी तुम हम से, और यहां हमारी बात भी नहीं सुन रहे हो? कृष्णा, अब आपका सम्मान प्राप्त करने के लिए एक राज कुमार को क्या करना होगा? पहले हमें सेवक प्रताप का, जाओ जाकर अपना काम करो, राज कुमार के सेवक बन जाने से, तुम राजसी सोच वाले नहीं बन सकते, तुम्हारे लिए यही अच्छा होगा, कि तुम यहां से तुरंट चले जाओ, यह कायर है, कायर, फिर हमें कायर भी कह दिया, अरे, तुम फिर खड़ी हो गई, हमने तुम से खड़े होने के लिए कहा, हमने तुम से बैठने के लिए भी नहीं कहा, अरे, कृष्णा, जिस शंड तुमने हमें सखा क्या दिया था, उसी शंड हमने तुम्हें अपनी प्यारी बहन मान लिया था, और हमारे बीच इस महल को कभी मत आने दिना, तुकि इस महल के भीतर भी हम तुम्हारी ले सका है, और इस महल के भार भी, अरे, कृष्णा, वैसे तुम हमारे साथ यह हमाने महल में क्यों नहीं रहती हैंख, कि हम तुम्हारा ध्यान रखेंगे तुम्हारी रख्षा करेंगे जब तक कि तुम्हें अपने ससुरान ना पहुचा दें अच्छा, तो आप हमारी रक्षा करेंगे, हमारी रक्षा करेंगे, रहने दीजे, आप शायद भूल गए, कि ना चाने कितनी बार हमें आपकी रक्षा की है, इतनी बार हमारी रक्षा की है, आपने की हमें याद भी नहीं है, अच्छा, छोड़िए ये सब, हम अभी सदा सद के लिए आपकी रक्षा की विवस्था कर देते हैं ये देखिए ये धागा हम हमारे प्रसिद हनुमान मंदिर से लेकर आए इसको बांधने के बाद कोई आपका बाल भी बाका नहीं कर पाएगा किश्णा इस भव मुल्य उपार के बदले हम आपको क्या दे सकते हैं अपनी ऐसे कोई भी निशानी दे देजिए जिससे देखकर हम आपको सदा याद कर सके हैं कि यह लिजिए परन्तु यह बहुं मुल्य हर तो आपके लिए बहुत विशिस्थ है ना आप भी तो हमारे लिए बहुत विशिस्थ हो क्रिश्णा दन्यवाव कुमर-बृताफ हम आप से बात करना चाहे हैं या आपकी रारी मां भी आप'sे बात करना हैं लो दाजी, डाजी रो에서 अरे, Barcelon Yoore gdzie हो बाग करें रहे, को सुनिए nurse अब आप ही इने संभाल दिखिया ना Emmanuel Jinta, रोय जा रहे है लुए प्र भी हो रोय जा रहे है आप पी लेजए इने Sun alumni committed अम तर दे हैं के यह रोय इतने उचे स्वर में रूए कि बाहर से आ रहे है राना जी कुमर प्रताप और जेवंता भाई के हसने के स्वर दब जा रहे है हम चाहते हैं कि ये इतना उचा रूए ताकि इनके दाजीराज को ये भान रहे कि कुवर प्रताफ के साथ-साथ उनका एक और भी पुत्र है जो उनके बिना रोए जा रहा है और उचा रोईए हम कहते हैं और उचा रोईए कुवर जगमाद और रोईए आप रानिसा, आप ये क्या करते है अपने ही पुत्रे के साथ आप पी कैसे हो सकती है कुवर जी अरे क्या होगे हमारे कुवर जी को बेना, आप ने कोद में क्यों है उठा लेती कितना रो रहे ते यदि आप में इतनी मम्ता हुमर रहे है तो आप चुप करवा लीजे वेसे भी हाम इने वो नहीं दे सकते जो इने चाहिए कैसी बाते कर रही हैं आप बेना, विवार के राजकुमार ही ने, भला ऐसा क्या है जो इन्हें नहीं मिल सकता, अनाज, अनाज सज्जा जीजे, दूद से इनका पेट नहीं भरता, पड़े हो गए एको अर्चक्मार, अनाज, अरे, इसमें क्या है, हम अभी इने बादाम का हल नहीं सज्जा जीजे, ऐसा आनर भूल कर भी मत करना, हमने ऐसा क्या करती है, कुवर जग्माल का अनप्राशन नहीं हुआ है, बात संस्कारो और परंपराहों की है, जब तक कुवर जग्माल का अनप्राशन समारू नहीं हो जाता, हम उन्हें अनन कैसे दे सकते हैं, अभूआ या फ़ूआ या कि अभूए खाल लोगे तो हमारा खत बिलते ही जिस तेजी के साथ तुम फोष को तैयार करके यहां तक लाए हुकाले खाल करें हम खुश हो एं। लगन अगर तुम कोशिश करते हो तो और भी जल्दी आ सकते दें। वजूर, अब जब कि बूंदी का उत्तरी दरवाजा खुल चुका है, हम वहाँ फॉरण पहुंच जाएंगे और कुछी दिनों में हम चितोड पर हमला करने के लिए तयार होगे नहीं काले खान, अब हम और इंतजार नहीं कर सकते पतले की याग में हमारा खुन खौल रहा है और शायद तुम भूल रहे हो काले खान के बूंदी पहुंचने से पहले तुमें एक लंबा चौड़ा जंगल पार करना है तुमारी फौज का मौइना करने के बाद हम इस नतिजे पर पहुंचे है कि तुम्हें देर खाने पीने और रसत के दस्तों की वज़ा से होती है लेकिन हुजूर इतनी बड़ी फौज का खाने पीने का ख्याल तो रखना ही पड़ेगा इसको कैसे टाला जा सकता है हम जानते हैं इसके लिए क्या करना चाहिए रास्ते में जो भी गाहों हैं उनकी रसत लूट कर फौज के खाने पीने के इंतजा मात करो एक वजूर अगर गाहोंवाले ना पर आड़ गये तो ऐसे गाहोंवालों को काट डालो कोई भी पाशिंदा जिन्दा नहीं बचना चाहिए समझ गए जी उसर प्रताब तुझे अब नहीं बचा सब्सक्राइब नहीं बचा सब्सक्राइब